नमस्कार, मेरा नाम Himanshu dhawan और आज इस वीडियो में बेसिकली पंचकर्मा का रोल देखेंगे कि पंचकर्मा कितना रोल देता है एक oligospermia या azoospermia के पेशेंट्स में। तो सबसे पहले बात करते हैं कि बेसिकली पेशेंट उससे दिक्कत में आते हैं या नहीं आते, पहले उसके बारे में बात करते हैं। देखो, पंचकर्मा आयुर्वेद में एक अच्छी प्रोसेस है, उसमें हम toxins को बाहर निकालते हैं, हम उससे बॉडी की जितनी भी इम्प्योरिटीज़ हैं उनको एलिमिनेट करने की कोशिश करते हैं बेसिकली पंचकर्मा से, और उससे मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ या चाहे हम इनटेक लें, चाहे वो हम कहीं अप्लाई करके लें, उससे वो मेडिसिनल प्रॉपर्टी थ्रू ऑयल या थ्रू किसी भी चीज़ से लेकर हम उस जगह को ठीक करने की कोशिश करते हैं। तो बेसिकली पंचकर्मा अगर मैं बात करूं मेल इनफर्टिलिटी में या जिसमें मैं बोलूं कि ओलिगो या azoospermia में, उसमें कुछ कॉमन चीज़ें होती हैं। हम ऑलमोस्ट सभी पंचकर्मा में कुछ चीज़ें कॉमन होती हैं, जैसे कि वो वमन विरेचन जैसी प्रक्रिया से देते हैं या उत्तर बस्ती देते हैं। देखो, उत्तर बस्ती इट्स फाइन, अच्छी बात है, उत्तर बस्ती देते हैं, फीमेल्स में बहुत अच्छा काम भी करती है। अगर फीमेल्स में अगर प्रेगनेंसी कंसीव नहीं हो रही है और तो वहाँ पर उत्तर बस्ती देकर हम एक्चुअली फेलोपियन ट्यूब्स को ओपन कर सकते हैं, फेलोपियन ट्यूब को बेटर परफॉर्म करने में हेल्प कर सकते हैं, ये सारी चीज़ें कर सकते हैं। But in male reproductive organ में थोड़ा सा टास्क हो जाता है, क्योंकि एक ज़रिया हमारा जो होता है वो नैरो होता है, जिससे हम यूरेथर तक या कोई मेडिसिनल प्रॉपर्टी पहुंचा सके, थोड़ा सा टास्क हो जाता है। दूसरा, वमन और विरेचन जो है वो बेसिकली थोड़ी सी बॉडी को थोड़ा सा हार्श कर देता है, या जैसे मैं बोलूँ थोड़ी दिक्कत में ले आता है, क्योंकि पेशेंट आते हैं पंचकर्मा के और वो कहते हैं कि मैं इतने टाइम से पंचकर्मा करा रहा था और आयुर्वेद ट्रीटमेंट ले रहा था, दवाइयाँ भी खा रहा था, तो अभी तक कुछ ऐसा सच मेरे को दिखा नहीं, ऐसा कुछ मिला नहीं। बट ऐसा नहीं है कि रिज़ल्ट नहीं मिलता, अब बॉडी टू बॉडी वेरी करता है। अब हमारे पास जो पेशेंट आए थे वो azoospermia के पेशेंट थे, जिन्होंने बोला पंचकर्मा मैंने इतना टाइम करा लिया, मेरी तबीयत ही ख़राब हो गई है, मेरी वो हो गई है, और आयुर्वेद को कर्स कर रहे थे, या एक तरीके से बोलूँ तो आयुर्वेद को वो गलत बता रहे थे कि आयुर्वेद में एक गलत चीज़ होती है। तो मैं सिंपल सी बात बोलूँगा कि देखो, पंचकर्मा एक इम्पॉर्टेंट पार्ट है एज ए आयुर्वेद में, ठीक है, उसका अपना एक रोल है। बट मेल इनफर्टिलिटी में या जैसे मैं बोलूँ कि एक ओलिगो या azoospermia के प्रॉब्लम्स में भी अच्छा काम करता है। बट बेसिकली उनका कंसेप्ट समझना, पंचकर्मा समझाना क्या चाह रहा है और आपको करना क्या चाह रहा है, शरीर के साथ वो इम्प्योरिटीज़ को एलिमिनेट करना मांग रहे हैं। बेसिकली पंचकर्मा कह रहा है कि आपके अंदर के toxins और इम्प्योरिटीज़ को हम एलिमिनेट करते हैं, आपका डाइजेशन सिस्टम, मेटाबॉलिक एक्टिविटी को स्ट्रॉन्ग बनाते हैं, जिसकी वजह से आपकी जो भी आप इनटेक कर रहे हैं उसकी एनर्जी आप अपनी बॉडी में यूजफुली यूज़ करके अपने स्पर्म प्रोडक्शन को बढ़ा सको। बेसिकली कंसेप्ट ये है।
अब यहाँ पर क्या होता है कि वो वमन करवा रहे हैं, विरेचन करवा रहे हैं, तो उसमें बेसिकली वमन, पहले चलो थोड़ा सा वमन और विरेचन को भी समझा देता हूँ। वमन में बेसिकली वो आपसे एक तरीके से मुंह के थ्रू toxins को बाहर निकालने की कोशिश कर रहे हैं। विरेचन में आपके एनस सेक्शन से toxins को बाहर निकालने की कोशिश कर रहे हैं, आपका मेटाबॉलिक एक्टिविटी को स्ट्रांग बनाने की कोशिश कर रहे हैं, आपका डाइजेशन सिस्टम को अच्छा करने की कोशिश कर रहे हैं। ये दो चीज़ें बेसिकली पंचकर्मा में होती है। तो इन दो चीज़ों से बेसिकली पेशेंट की तबीयत ख़राब भी हो जाती है थोड़ी बहुत, इसलिए वो आयुर्वेद को थोड़ा सा गलत समझ लेते हैं। बट आयुर्वेद में पंचकर्मा ज़रूरी नहीं है, पहली चीज़ समझो। अगर आपकी बॉडी सस्टेन नहीं कर पा रही है तो it means कि वो दिक्कत में आ रहा है, ठीक है। तो आप अपने बॉडी की सुनो पहले तो, सबसे पहले अगर आपकी बॉडी उसको अलाउ नहीं करती है तो it means कि उसको आप लंबे टाइम तक मत चलाओ। ऐसा नहीं है कि पंचकर्मा के बाद पेशेंट रिकवर नहीं होते, पंचकर्मा के बाद पेशेंट रिकवर होते हैं, बट अगर आपकी बॉडी उसको सर्वाइव नहीं कर पा रही या उस चीज़ को सस्टेन नहीं कर पा रही तो आप उसको डिसकंटिन्यू कर सकते हैं। अब आप बेसिकली कंसेप्ट जो है वो आपकी इम्प्योरिटीज़ को बाहर निकालना और दूसरा आपके मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ को बढ़ाना, उसको हम डाइट से ठीक कर सकते हैं। अगर हमने अपनी डाइट को हल्का कर लिया, थोड़ा सा सादा बना लिया, ज़्यादा फाइबर इंटेक करना चालू कर दिया, तो वो अपने आप ही ऑटोमेटिकली ठीक होना स्टार्ट हो जाता है। अब यहाँ पर अगर कोलाइटिस है या आईबीएस की दिक्कत जा चुकी है या फिर कोलाइटिस बन के बना हुआ है, तो उसके लिए आप कोई भी आयुर्वेद में मेडिसिन ले सकते हैं, अपने आसपास के डॉक्टर को दिखाकर आप ठीक करवा सकते हैं। बट उससे पहले थोड़ी जनरल इन्फॉर्मेशन आपको होनी चाहिए कि कोलाइटिस और आईबीएस में होता क्या। आईबीएस में बेसिकली आपको लूज मोशन लग सकते हैं और या फिर आपको बहुत ज़्यादा टाइट स्टूल आ सकता है, पहली चीज़। कोलाइटिस में आप खाना खाने के बाद फ्रेश होने जाना पड़ता है और फ्रेश होते हुए कुछ आम वगैरह सी आती है या कुछ भी वहाँ पर कुछ लिसलिसाहट सी, टपकाहट या कुछ ऐसी चीज़ आपको देखने को मिल जाती है। तो अगर ये ऐसे कोई सिम्टम्स आ रहे हैं तो it means कि आपको डाइजेशन इशू है, आपके गट में कोई ना कोई प्रॉब्लम है। तो अपने गट को बेटर कर लोगे, आपके sperm count अपना बढ़ जाएंगे, ठीक है। उसके लिए आपको वमन विरेचन करवाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब रही बात यहाँ पर कि अगर आपका डाइजेशन सिस्टम इतना इम्प्रूव हो जाता है आपकी डाइट से या आपने कोई मेडिसिन ले ली, जैसे कि कुछ ओटीसी प्रोडक्ट है, जैसे कि संजीवनी वटी मार्केट में अवेलेबल है, अग्निटुंडी वटी मार्केट में अवेलेबल है, इन दोनों चीज़ों का कॉम्बिनेशन ले लेते हो तो थोड़ी बहुत आपके सिम्टम्स आईबीएस के, कोलाइटिस के थोड़े शांत हो जाते हैं। आपने वो ले ली, ट्राई कर लिया और उससे आपका डाइजेशन सिस्टम, मेटाबॉलिक एक्टिविटी अच्छी हो गई, तो आपका जो खाना है वो भी लगेगा और आपको बेटर फील भी होगा, आपको एनर्जी भी फील होगी। तो इसी के साथ अगर आप प्लान कर रहे हैं कि वमन विरेचन कराने का, मैं मना नहीं करता कि आप मत करवाओ, आप करवाओ। अगर आपकी बॉडी उसको अलाउ कर रही है, सारी एक्टिविटीज़ जो उसमें होती हैं वो सारी की सारी आपको बेटर परफॉर्म करने में हेल्प कर रही है तो ज़रूर करवाओ। अदरवाइज़ अगर वो नहीं सस्टेन कर रहे हो तो ज़रूरी नहीं है कि आपको पंचकर्मा करवा कर ही अपने फर्टिलिटी को बेटर कर सकते हो या अपने sperm count को बढ़ा सकते हो। उसके अलावा भी बहुत सारे रास्ते हैं आयुर्वेद में जो आपको इम्प्रूवमेंट आपकी रिपोर्ट्स में दिखा सकते हैं। जैसे कि मैं आपको सामने दिखा रहा हूँ, कुछ बिफोर आफ्टर रिपोर्ट्स हैं, इनको आप देख सकते हैं, जिनको बिना पंचकर्मा के भी नॉर्मल होते हुए देखा जा सकता है। सो, इसी से ही मैं एक चीज़ और समझाना चाहूँगा कि आप पंचकर्मा करवाकर आयुर्वेद को कर्ज कर रहे हैं तो आप प्लीज़ मत कीजिए, क्योंकि आयुर्वेद में हर जगह पंचकर्मा रिकमेंड नहीं किया जाता। तो इसीलिए आयुर्वेद में पंचकर्मा है और पंचकर्मा से परेशान हो चुके हो तो ज़रूरी नहीं है कि एक आयुर्वेद में पंचकर्मा ही इलाज है जो आपको फर्टिलिटी से ठीक कर सकता है। और भी बाकी है, मेडिसिन्स भी हैं आयुर्वेद में और जो आपके ऊपर काम भी करती है और बढ़िया काम करती हैं। इसी के साथ मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के लिए, तब तक के नमस्कार।